दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए गैजित्स वाला चैनल को और बेल आइकन को दबाईए टेक्स इनेटेट लेटेस वीडियो से यह रहा साउमी का 5X या MI A1 और यह रहा साउमी का MI 6X या MI A2 भाई सॉरी मज़क कर रहा हूं क्यूंके आसल में यह है Redmi Note 5 Pro पर कहना का तात पर यह यह हैं भाई साउमी का जो 6X है या MI A2 वो करीब करीब देखने में साउमी का Redmi Note 5 Pro की तरह ही लगता है भाई पिछले वार यानि 2017 पर साउमी बालों ने लांच किया था MI A1 या साउमी 5X और यह पहला फोन था जो Android 1 प्लाटफॉर्म के उपर आया था और यह बहुत ही बढ़ इस फोन में आपको Android Oreo यानि 8.1 का अपडेट मिल गया है पर अभी तक Redmi का या साउमी का कोई भी फोन में 8.1 का यानि Oreo का अपडेट नहीं मिला है चाहे हो Redmi Note 5 Pro हो या Redmi Note 4 तो यह जो Android प्लाटफॉर्म के उपर चलता है साउमी के तरब से चाहे हो MI A1 हो या MI A2 आपको यहां प आज चाइना के अंदर साउमी बालों ने लॉंच कर दिया है इसी का सक्सेसर या MI A1 का बड़ा भाईया साउमी MI 6X या MI A2 बहुत जल्द यह फोन इंडिया में भी लॉंच होने वाला है आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा मैं MI A2 या साउमी MI 6X की स्पेसिफिकरिशन के बारे में भाई इसका स्पेसिफिकरिशन कैसा है कौन-कौन सा अपडिट क्या गया है MI A1 से इसका प्राइस क्या होने वाला है क्या आपको लेना चाहिए फोन जो प्राइस इसका रखा गया है उसके अंदर और मेरा चोटा सा एक ओपिनियन्स भी दूंगा और दो कॉंस म पिछले साल यानि 2017 पर सामिवालों ने लॉंच किया था फर्स्ट एवर आंडवाइड वान के उपर एक फोन जो था MI A1 बाई मैं इस फोन करिब करिब एक साल से यूज कर रहा हूं यकीन मानिये मेरा बहुत य अच्छा फोन है चाहे वो क्यामरा डिपार्क्मेंट हो चाहे पर्फोर्मेंस पर हो बहुत यच्छा फोन है पर आज लॉंच किया गया है साउमी की तरब से इसका ही सर्सेसर या बड़ा भाईया साउमी MI6X या MI A2 तो चलिए नजट डालते हैं साउमी की MI6X या जो इंडिया में आएगा MI A2 नाम से इसका स्पेसिविकेशन बाई यहां है इसमें आपको 18.9 असपेक्ट रेश्यो वाला डिस्प्ले भी मिलेगा और यहां पर आपको कॉर्णिं गोईलर ग्लास का पर्टेक्शन भी मिलने वाला है बाई एक बार MI A1 पर आपको 16.5 असपेक्ट रेषियो वाला डिस्प्ले मिलता है पर MI A2 में आपको 18.9 अस्पेक्ट वेसी वाला डिस्प्लेय मिल रहा है बढ़िया है ये बात करते है प्रोसेसर की भाई प्रोसेसर के मामले में यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंप्रूब्मेंट किया गया है आपको साउनी का MI6X या MI A2 में मिलेगा Qualcomm Snapdragon की OCTACORE 660 का प्रोसेसर ये OCTACORE-based है और ये 2.2 GHz पर चलता है इस प्रोसेसर पर आपको दिखने को मिल जाएगा 4 2.2 GHz पर चलने वाला काईरो 260 कोर्स और 4 1.8 GHz पर चलने वाला काईरो 260 का कोर्स तो ये जो प्रोसेसर है बहुत ही बरिया होने वाला है और गेमिंग के मामले में भी आपको अच्छा पर्फोर्मेंस देने वाला है इसी के साथ आपको मिल रहा है Adreno 512 का GPU जो बहुत यह अच्छा performance के साथ आने माला है और gaming का performance भी बहुत यह अच्छा होने वाला है बाई चलिए बात करते हैं इसके RAM की इस फोन में आपको दो वहन इन्स का RAM दिखने को मिल जाएगा एक 4GB का और दूसरा 6GB का बाई यह जो RAM है यह एडवांस RAM यहां पे यूज क्या गया है इस फोन में आपको LPDDR 4X Dual Channel का RAM दिखने को मिल जाएगा यहनी स्पीड बहुत ही बढ़िया होने वाला है उपर ही फोकस किये थे इसका जो font camera या rear camera दोनों ही camera बहुत ही अच्छा performance देने वाला है बाई Redmi Note 5 Pro मेरे पास है इसका पीछे camera बहुत ही अच्छा है और सामनी का जो 20MP camera है वो भी बहुत ही बढ़िया है कहना का तात पर यह यह है क्यूंकि सामनी का जो MI6X है या MI A2 कुछ आपको इस तरह का ही camera मिलेगा तो पीछे में आपको दो camera मिलता है जो primary camera है वो 12MP का और जो दूसरा camera है depth sensor वाला वो है 20MP का जो 12MP का camera है primary camera वहाँ पे यूस के आगया है sony का IMX486 sensor और इसका aperture है f1.75 और यहाँ पे जो pixel यूस के आगया है वो है 1.25 micron की low light में picture बहुत अच्छा आएगा और light भी यह पूरे तरिके से ले पाएगा और MI6X का जो secondary camera है वो है 20MP का और यहाँ पे यूस क्या गया है telephoto lens MI A1 की तरह और Xiaomi का MI6X दूसरा phone है जिसमें आपको telephoto lens देखने को मिल जाएगा पर आपको Redmi Note 5 Pro में telephoto lens नहीं दिखने को मिलता है वाई telephoto lens के मदद से clarity बहुत अच्छा आता है उसी के साथ आपको जो portrait mode का clarity मिलता है sub-trance मिलता है ages में वो भी बहुत अच्छे तरीके से आता है वाई 20MP का जो secondary camera है वहाँ पे यूस क्या गया है Sony का IMX 376 का sensor इसी के साथ इसका जो aperture है वो है F1.75 और इसमें जो lens यूस क्या गया है वो 1 micron pixel की पीछे में आपको dual tone, dual LED flash देखने को मिल जाएगा आपको यहाँ पे EIS का option यानि electronic image stabilization का option भी द्या गया है और यह 4K में video recording करने में सक्सम होगा वाई सामनी के तरफ अगर selfie camera की बात क्या जाए तो आपको Redmi Note 5 Pro की तरह ही 20MP का camera दिया गया है और यहाँ पे भी आपको portrait mode मिल जाएगा front camera में यूज के आगया है Sony IMX 376 का sensor भाई इसका aperture भी 1.75 है इस camera में और भी कुछ extra features आपको दिया गया है MI66 में आपको AI scene recognition का option भी दिया गया है यानि यह बहतरिन और punchy colors आपको देगा इसी के साथ आपको AI based कुछ features भी दिया गया है जैसे के AI background boke mode इसी के साथ यहाँ पर दिया गया है AI 4.0 smart beauty mode और इसी के साथ AI currency conversion option भी दिया गया है font और rear का जो camera का जुगल बंदी है यह बहुत ही अच्छे तरिके से वा है इस phone में definitely MI A1 से अच्छा camera इस phone में दिया गया है चले बात करते हैं battery की इस phone में आपको 3010 image की battery दिखने को मिल जाएगा इसी के साथ इस phone में आपको मिलेगा Qualcomm 3.0 का quick charge का option और 30 minutes पर 50% charge कर देता हैं बहुत fast भाई इस phone के साथ आपको मिल जाएगा एक 18 watt का charger आपको पीछे में fingerprint sensor मिल जाएगा और face detection का option भी मिल जाएगा जैसा आपको Redmi Note 5 Pro में मिलता है इतना ही नहीं आपको Bluetooth का एकदम upgraded version मिल जाएगा 5.0 का और USB Type-C का port भी मिल जाएगा Miracast का option भी मिल जाएगा बहुत फोन में आपको 3.5M का कोई भी headphone jack दिखने को नहीं मिलेगा आपको straight USB Type-C port मिलेगा इससे आप charge भी कर सकते हो data code transfer भी कर सकते हो और गाना सुनने के लिए भी use कर सकते हो Xiaomi का हर एक phones सारी sensors के साथ आता है इस बार भी exception नहीं हुआ है MI6X या MI-A2 में आपको मिल जाएगा सारी sensors जैसे के ambit lens sensor, accelerometer sensor, proximity sensor, gyroscope, gravity sensor, hall sensor, e-compass इसी तरह का सारी sensors आपको इस phone में मिल जाएगा आपको इस phone में air blaster भी देखने को मिलता है जो एक unique features होता है हर एक Xiaomi phones का अगर OS की बात क्या जाए तो MI-A2 या Xiaomi का MI6X में आपको Oreo का 8.1 का OS देखने को मिल जाएगा जो built quality है वो भाई unibody metal design आपको देखने को मिल जाएगा वीडियो से पहले मैं कहरा था भाई ये जो Redmi Note 5 Pro है ये ही MI का A2 है कहना का ताथ पर ये था कि आपको जो MI-A2 है वो करीब-करीब Redmi Note 5 Pro की तरह ही देखने को मिलेगा पर जो उपर और नीचे पर आपको प्लास्टिक बोड़ी देख रहा है Redmi Note 5 Pro में ये आपको नहीं देखेगा MI-A2 में आपको MI-A1 की तरह ही unibody metal design देखने को मिलेगा यानि यहाँ पर आपको antenna band lines देखने को मिलेगा जो काफी हथ तक अच्छा लगता है compared to Redmi Note 5 Pro क्योंकि MI-A2 पर आपको दो speaker bottom में दिया गया है तो music loud होना चाहिए ये मैं मानता हूँ भाई ये phone launch हुआ है आज चार colors में black, blue, rose gold and gold पर बहुत जद आने वाल है इंडिया पर कब आएगा एक दो महने के अंदर मैं भी वेट कर रहा हूँ MI-A2 को खरिदने के लिए सावमी का MI-6X या MI-A2 ये तीन variants पे launch हुआ है पहला जो variants है वो 4 GB, 64 GB जिसका price चाइना के हिसाब से इंडिया में होगा 17,000 के करीब दूसर जो 6 GB और 64 GB वाला variant चाइना के हिसाब से यानि चाइना का ईवान के हिसाब से इंडिया में price होना चाहिए 19,000 के करीब और जो last variant है 6 GB और 128 GB का इसका price चाइना का ईवान की हिसाब से होना चाहिए 21,000 के करीब price यहाँ पे बहुत ही aggressive है बहुत ही अच्छा है Xiaomi का हर एक phone का price बहुत ही aggressive होता है और बहुत ही budget के अंदर होता है तो Xiaomi का MI6X या MI-A2 जो है इसमें मुझे 3 cons मिला है और ये बढ़िया cons है दोस्तो जो पहला cons है वो आपको MI-A2 में कोई भी 3.5mm का headphone jack नहीं मिलेगा यानि आपको depend करना होगा USB Type-C के उपर आला के ये देखने वाली बात है के Xiaomi box के अंदर provide कर रहा है USB Type-C adapter या नहीं अगर provide करता है तो अच्छा है अगर नहीं करता है तो ये वाला cons बहुत सारी consumers के लिए अच्छा नहीं होगा दूसरा जो कौन से इसकी battery भाई प्रोसेसर अपने अच्छा दिया है बैटरी क्यों नहीं अच्छा दिया है भाई इस phone में आपको 310 इमिज की battery मिलता है हाला के fast charging का option दिया गया है पर आप ही सोचिए अगर 3500 image का battery दिया गया होता तो बहुत ही अच्छा होता इसका performance और इसका demand और भी अच्छा होता तो चलिए last cons के बारे में बात करते हैं ये उतना ज़्यादा cons तो नहीं है पर मुझे लगता है आपके साथ share करना ज़रूरी है भाई MI A1 में आपको उपर और नीचे में bezels बहुत ही बढ़िया मिलता है यारी bezels बहुत बढ़ा है इसी तरह का bezels आपको MI 6X या MI A2 में भी दिखने को मिल जाएगा तो भाई आज के लिए इतना ही उम्मीद करता हूँ ये फोन बहुत जल आ जाए इंडिया में मैं खरी दूँगा और आपको side by side comparison भी कर दूँगा MI A1 के साथ MI A2 का camera review दूँगा gaming review दूँगा और full review unboxing भी दूँगा दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो भाई उम्मीद करता हूँ आप subscribe कर दोगे मेरा channel अगर अभी तक आपनी notification bell को नहीं दबाया है तो भाई मेरे please notification bell को भी दबा दीजेगा क्यूँगे मेरा हर एक वीडियो का notification आपको मिलता रहेगा मेरे वीडियो को share कीजेगा comment कीजेगा और आपको क्या लगता है इस price range बे क्या MI A2 या सावमी का MI 6X अच्छा है बहुत अच्छा है MI A1 से पर जो cons मैंने बताया है क्या आपको लगता है ये cons बहुत एक factor हो सकता है आपकी comment का मैं इंदिजार कर रहा हूँ तो आज के लिए इतना ही आपर देखा हो पे आमान नुतून आरेक्टिव वीडियो ते तो खुब भालो था कुण खुब भालो राकुण सवाई के दोन्नो बाद विदाए